दोस्तों स्वागात है आपका फिर से एक नए comparison वीडियो में और इस वीडियो में compare करने वाला हूँ Realme 12 Pro Plus vs Poco X6 Pro 5G इन दोनों फोन को में compare करने वाला हूँ और इस वीडियो के लाश्ट तक आपको पता चलेगा कि यह कौन सा फोन इन दोनों में से best हो सकता है और 394 PPI पर वेज़्ट है ही 120 Hz का रिफ्रेस रेट मिलता है HDR10 Plus का भी support है और 950 nits peak brightness मिल जाती है Poco X6 Pro 5G की में बात करूँ तो इसमें आपको Flow AMOLED डिस्पले मिलता है जोंकि 6.67 इंचेज में ही और 446 PPI पर वेज़्ट है 120 Hz का रिफ्रेस रेट मिलता है 1800 nits peak brightness मिल जाती है HDR10 Plus का भी support है और Corning Gorilla Glass 5 की production मिलती है तो इस तरह से यह हो जाते हैं इंदोनों के display तो आपको चाहिए एक best quality display मतलब इंदोनों में से सबसे अच्छा तो यार वो है Poco X6 Pro 5G में यह एक best quality है और आप इसमें जब आप content watching करोगे तो काफी एच्छा experience आपको हुगा Realme 12 Pro Plus के comparison में लेकिन आपको चाहिए एक premium looking या फिर मैं कहूँ तो trend को देखते हुए तो वो या Realme 12 Pro Plus में आपको 3D curve मिल जाता है तो वो काफी एच्छा थोड़ा देखने में लगता है तो आप चाहिए तो Realme 12 Pro Plus को भाई कर सकते हैं कि वो थोड़ा देखने में ज्यादा अच्छा है Poco X6 Pro जो है वो भाई curve तो है नहीं तो इसलिए जो है वो quality पे अच्छा है लेकिन curve नहीं है, curve चाहिए तो Realme 12 Pro Plus की तरफ आप जा सकते हो, बात करूंग कर मैं यहाँ पर तो देखिए, Realme 12 Pro Plus में 50MP में केमरा मिलता है जो की primary camera है और 64MP में आपको यहाँ पर periscope lens मिल जाता है, 8MP में ultra wide camera मिल जाता है और EIS plus OIS का support भी मिलता है और इसमें आपको 120X digital zoom मिलता है और यहाँ से आप 4K video recording maximum कर सकते हो with 30fps और Poco X6 Pro 5G में आपको 64MP में wide angle या फिर मैं कहूं तो main camera मिलता है और ultra wide camera इसमें आपको 8MP मिल जाता है 2MP में macro camera मिल जाता है OIS का support इसमें भी है 4K video recording maximum आप 24 से 30fps तक कर सकते हो तो यह दोनों में आपको 4K video recording का option मिल रहा है तो देखिए वैसे तो दोनों camera ठीक है लेकिन जो आगर आप चाहिए एक best camera या फिर मैं कहूं जो winner हो इन दोनों में से सबसे अच्छा camera तो वो realme 12 Pro Plus में आपको मिलेगा ये camera में best है, winner है बात करूं अगर मैं आपर front camera की तो देखिए front camera जो है वो 32MP में आपको मिलता है realme 12 Pro Plus में यहां से आप Full HD video record कर सकते हो और Poco X6 Pro 5G के अगर में बात करूं तो इसमें आपको 16MP में camera मिलता है और यहां से भी आप Full HD video record कर सकते हो selfie camera वैसे दोनों के ही ठीक है दोनों से ही आप अच्छे से selfie ले सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है बात करूं कर मैं यहां पर देए चिपसेट की तो चिपसेट जो है वो Qualcomm Snapdragon 7SZ2 मिलता है आपको Realme 12 Pro Plus में जो की 4NM पर वेज़्ड है Octa-Core CPU के साथ यह है Android 14 Realme UI 5.0 पर है Poco X6 Pro 5G की में बात करूं तो उसमें Mediatek Dimensity 8300 Ultra चिपसेट मिलता है जो की 4NM पर वेज़्ड है Octa-Core CPU के साथ यह भी है और Android 14 Hyper OS पर यह वेज़्ड मिलेगा तो इस तरह से यह हो जाते है दोनों के OS और चिपसेट सबसे बेस्ट परफर्मिंग स्मार्टफोन अगर आपको चाहिए गेमिंग के लिए तो देखिए बैसे तो आप Realme 12 Pro Plus में गेमिंग कर सकते हो ठीक ठाक गेमिंग कर सकते हो लेकिन आपको चाहिए एक हायर गेमिंग तो आप Poco X6 Pro 5G के तरफ जा सकते हो इसमें आप ज़्याद अच्छे से गेमिंग कर सकते हो Realme 12 Pro Plus के comparison में तो यार जो गेमिंग में या फिर में कहूं पर्फॉमेंस में बिनर है वो Poco X6 Pro 5G है और जो Poco के phone होते हैं वो ज़्याद तर गेमिंग या फिर में कहूं तो हाई पर्फॉमेंस के नाम से ही मतलब जाने जाते हैं और ये काफी अच्छा रहता है तो अब बात करते हैं हम यहाँ पर बैटरी की तो बैटरी जो है वो देखी 5000 mh का आपको मलता है Realme 12 Pro Plus में इसमें 67 Watt की Fast Charging मिलती है Superbook Charging और Poco X6 Pro 5G की अगर में बात करूँ तो इसमें आपको 5000 mh का बैटरी इसमें भी मिलता है Realme 12 Pro Plus में आपको जो है वो NFC नहीं मिलेगी Poco X6 Pro 5G की अगर में बात करूँ तो यहाँ पर आपको NFC मिल जाती है stereo speakers आपको दोनों ही phone में मिल जाएंगे audio jack type C मिलने वाला है Poco X6 Pro में इस तरह से Dolby Atmos का आपको यहाँ पर support मिलने वाला है Realme 12 Pro Plus में और यहाँ पर जो IP54 की rating आपको मिलेगी Poco X6 Pro 5G में और IP65 की rating जो है Realme 12 Pro Plus में है मैंने आपको काफी detail में बता दिया है कि यार कौन सा phone आपको buy करना चाहिए और कौन सा phone best हो सकता इन दोनों में से display में, camera में, chipset में और battery में मैंने काफी detail में आपको बताया तो I hope आप कोई doubt नहीं होगा और फिर भी आपको कोई question या query है तो आप comments में पूछ सकते हो और इस तरह से आप अपनी net की according phone को select कर सकते हो आपको कोई भी question या query है तो आप comments में पूछ सकते हो और मैं इस वीडियो को यहीं पर end करूँगा मैं मिलूँगा आपसे next वीडियो में thanks for watching this video